जो बाबा कभी बहुती भव्वे और आलिशान जिन्दगी जीता था उसके दूर दिन कैसे आ गए वो ज़र आप देखिए बाबा राम रहीम को जेल के अंदर गार्डन में सिचाई का कामिला है रुहानी जाम से लोगों को ठीक करने का दावा करने वाला राम रहीम की जिसने इस सारी सिरिस्टी को बनाया है अब जेल की सराफों के पीछे पौधों की सिचाई कर रहा है ये तस्वीरे पुरानी हैं जिसमें राम रहीम खेतों में हल चलाता और सेंचाई करता होना चला रहा है पहले वो ये काम शौक के लिए करता था लेकिन बलातकार का दोशी करार दिये जाने के बाद जेल में उसे माली कही काम करना पड़ रहा है सूत्रों के मताबिक जब राम रहीम जेल के अंदर आये था उस वक्त वो जेल स्टाफ को नकरे दिखाये करता था वो कभी आधी तो कभी एक रोटी खाये करता था लेकिन जैसे जैसे वक्त बीत रहा है राम रहीम जेल के महौल को समझ रहा है अब वो लगातार कोई ना कोई काम तलाशने में जुटा हुआ है इससे पहले राम रहीम ने खोद जेल सुप्रेटेंडन से माली का काम करने की बात कही थी ये बातें रोहतक जेल में बन और इलाज के लिए पीजिया लाए गए संथ कोपाल दासने कही है बातों को लेकर ये हुआ है ये तो साफ है कि बातकार का दोशी गुर्मीत राम रहीम आने वाले 20 सालों तक सलाखों के पीछे रहने वाला है लेकिन जिस तरह से उसके एक एक रास निकल कर बाहर आ रहा है उससे उसकी मुसीबतें और बढ़ सकती है कैमरासर मोहित के साथ वेक शर्मा, ABP News, सिर्सा